येक बार सरकार हम लोग का मन फूरी करें गाउं देहात में सुविधाओं के नाम पर बरस दर बरस खेल चलते हैं नमस्कार मैं विजय आप देख रहे हैं लोकल न्यूजर्प इंडिया गाउं के कुई दिली तक साथी प्रदीब जैसवाल ने पिंडारी टोला के इन लोगों का चेरो समाज के लोगों का दर्द सरकार तक और अधिकारियों तक पहुचाने का एक छोटा सा प्रयास किया है आप देख सकते हैं कि बिना बिजली के रह रहे इन लोगों से आप डिजिटल इंडिया और काया कलप जैसे प्रेणा मिसन में पढ़ाई करने की कलपना कैसे कर सकते हैं यह वैसे भी इलाका सहाय साहब का है वही सहाय साहब जहां मास्टर बिना हाजरी लगाए सैलरी की मलाई काट रहे हैं चड़ावा चड़ा कर ऐसा हम नहीं ऐसा वहां का पूरा सिस्टम कहता है जाज का विसे है जाज दियम साहब के यहां से निकल कर कहां गई वो वक्त बताएगा दो हजार बाइस के बाद अगर योगी का राम राज बचा तो सायद इस पर कुछ सुनवाई होगी नहीं बचा तब तो प्रभु राम ही मालिक यह चुनावी मुद्दे का जो महौल है यह हर टोले मुहले गली कूचे में देखा जा सकता है यह आदिवासी लोग हैं इनकी छोटी छोटी मांग को अगर इनका अपना विधायक जो कि खुद इनके चेरो समाज का है नहीं पूरा कर सकता तो लानत है ऐसे विधायक पर और ऐसे अपने समाज के प्रत्यदी पर रही बात ग्राम प्रधान की और सरपंच की तो इनके मन में तो खोट होता ही है क्योंकि यह सिर्फ ओट की भासा जानते हैं या उनकी मदद करना चाहते हैं जहां से इनको मलाई खाने का मौका मिले और फिर से इनको सत्ता में आने का तो चाची जी क्या नम है आपका रामपति समेश्य के हैं समेश्या तो बहुत बड़े बाद हो हमारा सब प्रोला से जदा हमारा अपने प्रुबान सार जदा हमारा हर एक चीज़्पमने मरा मले जदा संखिया जंगल में नायक्ठ लकड़ी नायक्ठ काठी जूरी मिले बहुत परशानी है कौनों परधान जितता है हम लोगों का नहीं देखता है कि उधर जाकर देख ले जैसे कि जन प्रतिनिद्धी प्रधान होगे विधायक होगे जिला पंचाय सदस होगे और जितने भी सरकारी कंचारी है आप अप्लिकेशन कितने बार दिये हैं वहां विध लुए जाने कि कहां विधायक कुछ परता है कि देखिया अप्लिकेशन हमने दिया और कोल आया पोल दूसरे जेगर टरंसफर हो गया तो बिधायक इस बात को फिर नहीं बोले कि देखिया अप्लिकेशन हमने दिया यह दूआ डूबर नहीं बैफा आप नहीं भी और माइना नहीं मुस्टाने समया हाँ सारे लोग का चले ठी और कुछ कहना चाहते हैं याप हम तो देखिए हमको पोल विजली जरूर चाहिए अच्छा अब परधान लोग आपना बनाना हो गया जो भी कारे करना वह करते हैं वह लाइट से सो रुपया पचास रुपया के जब और आज आता है तो भी खरीदते हैं वनीसीला करके पहारपंडों में तो कोनो खेती किसानी को कोई सुधा नहीं है आध mut हो से जब किसी का काम करते हैं थो भोजन करते हैं और कारट भी हमको मिला खाली जतना गरीब आप खाली उज़र मिला है तो मैं einen क्योंकि मिला भी नई है और क्योंकि मीला है तका हैली उजसें यूद्थ treating हैं और बर बच्चे उपस्थित हैं जो Пока लोकी यह देख जानते हैं किस तरह से पढ़ाई करते हैं यहां कैसे पढ़ाई करते हैं आगी से करते हैं आज जी जैसे कि जो हूमर मिलता है अगी से कितना अगी जला करके हूमर करते हैं एक गंटे दो गंटे कितना पढ़ाई करते हैं 2 घंटे साथियों अब देख सकते हैं जैसा कि यहां पर बच्चे उपस्तित हैं एक अंदाजा लग रहा है कि इतना बड़ा अनर्गल यह कार हो रहा है ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि अभी दुर्भाग है कि यहां पर लाइट नहीं पूश पाया है और लाइट नहीं रहेगा तो बच्चे कैसे पढ़ लिख करके अपना जैसे कि कोई भी अधिकारी कमचारी या अपना कैसे जीवन निर्वाह कर सकते हैं बिजली नहीं है तो अजी ब्रकेश कर रहे हैं इनके दिल पर कितना एक ऐसा लगता होगा तो पढ़ाई किस तरह से घटे होंगे आयो देखते हैं पढ़ाई कैसे करते हैं लाइट नहीं है जो आते हैं और उनसे आप लोग बोलते हैं कि हमारे हां लाइट नहीं हम लोग पढ़ाई कैसे करेंगे तो क्या करते हैं करते हैं करते हैं लेकिन अभी तक दिये नहीं है ना चले ठी किदर आये क्या नाम है क्रिष्णा क्रिष्णा समेश्य क्या है समेश्य क्या है कि मैं पढ़ाई करता हूं लाइट बत्वी नहीं है अच्छा तो किस क्लाज में पढ़ाई करते हैं आप अच्छा चार में तो जो मिलता है तो कैसे करते हैं राप में तब आगी बार सक कर दो घंटा अच्छा चले ठी प्रदीब थोड़ी देर के लिए अपनी पत्रकारिता छोड़ कर यहां के चेरो समाज के लोगों का दर्द आप तक पहुचाने के लिए उनी के बीच में जा पहुँचे आप खुद ही देखिए किस तरीके से प्रदीब जैसवाल ने चेरो समाज के लोगों के दर्द को इस रिपोर्ट के माफिक दिखाने का प्रयास किया है हमारी यानि लोकल न्यूजाप इंडिया की पूरी कोशिस है कि गाओं कुनबे में बस रही ऐसी दिक्कतों का रूबरू सरकार से कराना क्योंकि जब तक सरकार इन समस्याओं से अपना सरोकार नहीं रखेगी वास्तों में विकास जमीन पर नहीं आएगा साथियों जैसा कि मेरा नाम प्रदीश कुमर जैस्वाल और जो कि ग्राम पोस्ट पिंडारी तोला बुडा से सटे हुए यहाँ पर चेरो समाज की लोग निवास करते हैं और हम सरकार से एक मान करना चाहते हैं जो कि अभी आजादी से लेके अब तक यहाँ राइट नहीं है कि अब एक अधाजा लगा सकते हैं कि सीटी सहर में लोग कैसे से अपना तरक्पी कर रहे हैं पढ़ लिख्र हैं अपने बचत्चे कर रहे हैं नोकली मुकम हो आप वहाई कर कि यहाँ पर handsome आप नहीं है तो साथियों हम सरकार से मांग करते हैं और गुहार लगाते हैं कि यहां पर लाइट का जल से जल समेशया का निराकरण किया जाए अन्यता हम सरकार से मांग करते हैं कि यानि मांग को पूरा नहीं करते हैं तो हम सरकार से ये भी गुजारिश करते हैं कि हमको बाध्धे होना ना पड़े जो की हड़ताल और धरना देना ना पड़े हम चाहते हैं कि यहां पर जल से जल लाइट आजाए क्योंकि लाइट नहीं है तो काफी समय से आये है कि जैसे यहां पर भोजन बनाने के लिए लाइट नहीं है तो आग से अपना एनी की खाना बना रहे हैं बच्चे लोग पढ़ाई कैसे करते हैं एक अंदाजा लगा सकते हैं यहां पर लाइट नहीं है तो जब लाइट नहीं है तो बच्चे कैसे पढ़ेंगे अगर जब तो शाथियों जैसा कि हम दियम साइब से मांग करते हैं गुजारिस करते हैं कि यहां पर जल्द से जल्द लाइट दिया जाए अन्य था हम यह जैसा भी होगा एक महिने का या 15 दिन का समय लेना चाहते हैं अगर यहां का मांग पुरी नहीं होगा तो हम लोग हरताल देने के लिए बात देहूंगे भारत मता की है हम लोग की मांग पूरी करो हम लोग को मांग पूरी करो हम लोग की मांग पूरी करो सब्सक्राइब करते हैं इसे की जो भी बता रहे हैं चाची की अप्लिकेशन हम लोग दिये उसमें कोई सुनवाई नहीं हुआ अभी तक नहीं सुनवाई हुआ बच्가요 कि अपका समस्या हो रही है और समस्या क्या है आपका समस्या है मेरे घर में विजल काट है बहुत परतानी है अच्छा लाल काट था जी जी काट को एक करके पात ग्रिश्टी व्ला जो काड़ है वह है और कोई समस्या है क्या नहीं है बैबू क्या राजकुमार अच्छा ये बताओ कि जैसे जब इसकूल से आते हो साम को तो पढ़ाई कैसे करते हो आगी बार काची भुरा केज बोलो